यह हेल्दी सा एग ओट्स ओमलेट खाने में बहुत टेस्टी है और वेट लोस कर रहे हैं तब तो आप इसको जरूर अपनी डाइट में शामिल कीजिए तो फटा-फट से बना लीजिए यह वेट लोस ओमलेट हेलो एब्रिवन दोस्तों आज हैं बनाने वाले हैं एग ओमलेट फोर वेट लोस जिसे आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर तीनों में ले सकते हैं तो चलिए जट पर से बना लेते हैं तो इसको मैं कर देती हूं साइड और यहां पर ले लेती हूं एक बाउल अब इसमें क्या करना है सबसे पहले हम लेंगे यहां पर ओट्स यह मैंने एक स्पून ओट्स लिया है यह सूप बाला स्पून है अब इसमें हम डालनेगी थोड़ें सा दूद और इसको दो से तीन मिनट इसी तरह भीग़ए रहने देंगे दो मिनट हो गए है ये देखिए है ओत्त हमारे कि इतने सॉफ्ट हो गये है बस हमें इतने सॉफ्ट करने हैं जादा दूद नहीं डालना है इसमें ये देखिए बिल्कुल नहीं है नीचे बस इतना डालना है जितने में हमारे ये जो ओड्स हैं सॉफ्ट हो जाएं बस तो चलिए अब आगे का प्रोसेस शिरू करते हैं अब सबसे पहले हम इसमें डाल लेते हैं दो एग और इसमें थोड़ सा नमक एड़ कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और डालेंगे इसमें काली मेच पाउडर आधा छोटा चमच और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे वेट लोस के लिए बना रहे हैं तो इसलिए हम इसमें लाल मेच पाउडर नहीं डालेंगे बस हमें काली मेच पाउडर लेना है ब्लैक पेपर ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमें डाल लेते हैं दो कटी हुई हरी मिर्श एक कटी हुई प्याज मेरे पास नहीं था तो इसलिए मैंने मेथी लेली है धनिया नहीं होता है तो मैं मेथी की पतियां अक्सर यूज कर लेती हूँ यह ऑप्शनल है आपके पास धनिया है तो फिर आप धनिया डालिए मेथी नहीं और हम डाल लेते हैं इसमें चीज ये भी मैंने एक स्पून ल तो चलिए जल्दी से इसको बना लेते हैं एक पैन में मैंने थोड़ा सा सरसों का ओयल गरम कर लिया है जादा नहीं अब इसमें डाल देंगे हम अपना यह त्यार किया हुआ और इसको हलके हाथ से इस तरीके से पिला देंगे स्लो टू मेडियम फिलेम रखी है मैंने और इसमें हम डाल लेते हैं थोड़े से चिली प्लैक्स और फेटब देते हैं अब इसको हम पलट देते हुआ दूसरी साइड से भी पटने के लिए यह देखिए कितना अच्छा तलर आया है ओमलेट का अब इसको दूसरी साइड से पकने देते हैं और बस तयार है हमारा हेल्दी साथ बहुत टेस्टी सा एग ओट्स ओमलेट तो मैं तो इसको ले रही हूं ब्रेकवास्ट में आप लोग कब ले रहे हैं मोजी कोमेंट करके अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए यह देखिए दोस्तों यह खाने में बहुत टेस्टी है इससे एक बार में पेट भर जाता है अब मैं इसको ले रही हूं ब्रेकवास्ट में इसको हम तीनो बार खा सकते हैं लंच में डिनर में ब्रेकवास्ट में तीनो में ले सकते हैं वेट लोज के लिए बहुत अच्छा है आप लोग इसे ट्राइ कीजिए अपने गर पे और म झाल झाल